गुरमीत कौर पूछते हैं कि WHEREABOUTS क्या है, तो आइए Friends उनकी कंफ्यूजन को खत्म करते हैं। वेयर अबाउट का इस्तेमाल हम दो कंडीशन में करते हैं। पहला, जब आपको कहना हो ठिकाना, यानी जब आपको कहना हो कि मैं आपका ठिकाना जानता हूँ, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I know your whereabouts, यानी मैं आपका ठिकाना जानता हूँ। अगर आपको कहना हो कि उसका ठिकाना क्या है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे what is his whereabouts, यानी उसका ठिकाना क्या है। अगर आपको कहना हो कि मुझे उसका ठिकाना नहीं पता है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I don't know his whereabouts, यानी मुझे उसका ठिकाना नहीं पता है। तो Friends उम्मीद करता हूं कि आपने पहला कंसेप्ट समझा कि WHEREABOUTS का मतलब होता है ठिकाना। WHEREABOUTS का दूसरा मीनिंग होता है किधर से या किस तरफ से या कहाँ से। जैसे अगर आपको कहना हो तुम किधर से आ रहे हो या तुम कहाँ से आ रहे हो या तुम किस तरफ से आ रहे हो, तो चाहे आप कहें किधर से, कहाँ से या किस तरफ से, इन सभी वर्ड्स के लिए आप कहेंगे WHEREABOUTS, यानी इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे whereabouts are you coming from, यानी तुम किधर से आ रहे हो या तुम कहाँ से आ रहे हो या तुम किस तरफ से आ रहे हो। अगर आपको कहना हो कि वह किधर से आया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे whereabouts did he come from, यानी वह किधर से आया। अगर आपको कहना हो तुम यहाँ किधर से आते हो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे whereabouts do you come here from. तो Friends उम्मीद करता हूं कि आपको ये वर्ड शानदार तरीके से समझ में आया कि वेयर अबाउट का पहला मीनिंग होता है ठिकाना और WHEREABOUTS का दूसरा मीनिंग होता है किधर से, कहां से या किस तरफ से। तो Friends अगर वाकई आपको यह कंसेप्ट समझ में आया तो क्या इस टॉपिक पर कुछ सेंटेंसेस कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। यहाँ मैं आपको बता दूं कि ऐसे सैकड़ों टॉपिक जानने के लिए आप मेरे एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय।